Hello everyone this is Simran Chit Kaur Welcome to MS Study Guru तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कॉस्ट थीउरम के बारे में कॉस्ट थीउरम का ठेप्ड क्या है देखो कॉस्ट धीउरम की ठोड़ी सी basic assumptions लेते हैं हम कॉस्ट तेउरम एक्च्छल में externalities को correct करने के लिए यूज किया जाता है कि इनको externities को correct करने के लिए externities market imperfections होती है market imperfections होती है जब कभी भी market में social cost and private cost social benefit private benefit में divergencies आते हैं उन्हें हम externities कहते हैं जैसे कि किसी भी काम में अगर society की cost जादा आए private cost से private individual की cost से तो ये negative externity जाती है ठीक है इसके उल्ट जो है वो positive externity बनेगी इसी तरह से अगर social benefit जुँ है जादा हो private benefit से तो ये positive externity होती है इसके उल्ट जो है वो negative externity होती है तो ऐसी externities की problem को खतम करने के लिए जो है कोस्यूरम बनाया गया है तो ये जो externities है कोस्यूरम कहता है एक स्टेनटी की प्रॉब्लम कहतं हो सकती है इंडिविजल बार्गनिंग के जरी है यह यह जो है प्रॉब्लम खथम हो सकती है है इसमें यह चाहिए कि अगर हैं वह दोनों पार्टी में आपस में निगोडियेशन करने की इसलाह करने की बैठ के बात करने की वो जो कोस्ट है निगोटेशन करने की आपस में वो नेगलीजेबल होनी चाहिए कम होनी चाहिए ठीक है या तो हो ही ना या तो कम होनी चाहिए तो अब समझते हैं एक एक जामपल के थूरू के जो कोस्ष्यूरम है वो क्या कहता है इस एक नंवीट ग्रोडों के अपनी अपनी लैंड है लेकिन लैंड पेड़ेंड नहीं ञाज है, कोनई जो त्यूंक्ता नेंगा प्र हम थैप में क 슈नल मॉट अपनी अपनी लैंड' है उसकी नाज जाके वीट ग्रोर के लेंड है वह उसकी वीट को जो है डस्ट्रॉइ कर देती है ठीक है तो वह का उसके पाइव जो है कैसे हो सकती है इसमें सबसे पहले जो व्याजर है उसके पास कौन से से option उप्शंसहरे और सकता है यहां पर उक बार तो बनती है कि क्या जो इस रहें वह लाइबल है ने जो के पास प्षयंद में जाके कर दी है पहला तो उसको यह है के वह फैंस बना दे ठीक है फैंस बना दे ताके लैंड्ड में डिवायई हो जाए जाहिंद जा रही न सकते दूसरा उसके पास option है कि जो भी डैमेज उसकी काउज उसके वीट वले वीट पे करती है उसका वो डैमेज पे करें ठीक है देखो फर्स्ट ऑप्शन क्या बताया फर्स्ट ऑप्शन बताया कि जो कैटल रेजर है वो फैंस लगा दे मतलब लैंड को डिवाइड करतें सेकंड उसके पास option है कि वो डैमेज पे करें उसकी जो काउज है वो जाकर वीट वले farmer की जो भी crops रिस्ट्रॉई करती है उसका damage वो पे करें खुछ से ठीक है थार्ड उसको option है कि वो दोनों की कोस्ट कंसीडर करें अपनी भी अपनी cost भी क्या उसकी कितनी cost लगेगी और जो wheat growing farmer है उसकी cost भी consider करें तो उसके accordingly conclusion लए कि किसकी cost जो है कम पढ़ रही है दोनों में से उसकी cost कम पढ़ेगी या फिर wheat farmer इसके कोई step लेता है तो उसकी cost कम पढ़ेगी मतलब दोनों की आपसी असला मश्वरा लेके वो एक conclusion पर पहुंचे ठीक है तो ये तीन options तो आगे हमारे cattle razor farmer के लिए अब जो wheat farmer है वो क्या इसमें करें तो जो wheat farmer है उसके पास ऐसा तो कोई भी right नहीं है ना कि वो cattle razor को जाके कहे कि तू अपनी cows को यहां से उठा ले या cows को कहीं और shift कर दे इसा तो उसके पास कोई light नहीं वहाँ आपके नहीं कर सकता ना काउज है थीक है तो इसके पास पर यहीं है कि वो फैंस लगा दे लेंड पे लैंड को डिवाइड कर दे दूसरा उसके पास option है कि वो accept कर ले कर ले यो कैशनली डैमेज के कभी-कभी यह वो काउज आएंगी रोज रोसाना थोड़ा आके उसके भी लैंड को डैमेज कर देंगी कभी-कभी आएंगे तो उसके कर ले उतनी को स्वो बियर कर ले तो अब दोनोंग पार्टी में अगर वह आपस में निगोटियेशन करती है कि उन्हें क्या करना है क्या नहीं करना क्या किस किस पार्टी के लिए क्या चिस्थ चाहिए क्या नहीं साइए तो इस था मुझूएस से अपने एक konkluion पर पहुंचे ठीक है तो नोगर के negJust 17 कोस्ट कोई नहीं है अब वो आपस में बैठे एसला करें कि हमें क्या करना चाहिए तो इस से कोडिंग ली वह कंक्लूएन पर पहुंचे तो सबसे बेनेफिट जो है कंक्लूएन यही निकले गा कि दोनों में से किसी भी एक फार्मर को जो है वो फैंस बनाना पड़ेगा ठीक है तो फैंस किसे बनाना है किसे नहीं बनाना यह सब उनकी negotiation पे डिपेंड करता है उनकी bargaining पे डिपेंड करता है दोनों पार्डिस की bargaining पे ठीक है तो इसी तरह यह कोस्थूरम बताया गया है कि अगर negotiation कोस्थ नहीं है bargaining कोस्थ कोई नहीं है तो जो firms है वो बैट केस लाउस मश्वरे से पर पहुंच सकते हैं और externity की problem जो है उसे correct कर सकते हैं ठीक है तो यह जो है कोस्थूरम है इसमें main चीज़ आपने जो लेके चलनी है वो वही है जो मैंने सबसे पहले आपको बताई थी कि इसमें negotiation कोस्ट कोई नहीं है small number of firms काम करते हैं तो बार निगोटियेशन कोस्ट को